Delight IAS में मैं कीवी सिंह आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज के इस वीडियो में हम अपने NCERT summary कोर्स के अध्याय 10 नए साम्राज्य और राज्य के बारे में पढ़ेंगे। इसमें हम निम्नलिखित बिंदुओं को कवर करेंगे। आइए शुरू करते हैं इस वीडियो को और पढ़ते हैं इन सभी के बारे में। सबसे पहले हम पढ़ेंगे प्रशस्तियों के बारे में। हम ये जानेंगे कि प्रशस्तियाँ हमें क्या बतलाती हैं। यह एक विशेष प्रकार का अभिलेख होता है। यह एक संस्कृत भाषा के शब्द शब्द है जिसका अर्थ होता है प्रशंसा। जो प्रशस्तियाँ लिखने वाला होता है वह किसी राजा की प्रशंसा के लिए ही अधिकतर लिखा जाता है। इसके बारे में हमने पहले गौतमी पुत्र श्री सातकर्णी के बारे में भी पढ़ा था। इस, उनके बारे में भी हमें प्रशस्ति से ही पता चलता है, लेकिन उसके बाद गुप्त काल में इसका महत्व काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका था। गुप्त वंश के प्रसिद्ध राजा समुद्रगुप्त के बारे में हमें प्रशस्तियों से ही पता चलता है। इनकी जो प्रशस्ति है वह हमें इलाहाबाद या प्रयागराज में अशोक स्तंभ पर मिले एक खुदे हुए अभिलेख में मिली है। इसकी रचना उनके दरबार के कवि व मंत्री रहे हरिशे हरिसेन द्वारा एक काव्य के रूप में की गई थी। आइए जानते हैं कि समुद्रगुप्त की जो प्रशस्ति है वह हमें क्या बतलाती है। समुद्रगुप्त की जो प्रशस्ति है उसमें जो कवि ने राजा की राजा की योग्यताओं के बारे में, उसके बारे में वर्णन किया है। उन्होंने राजा को एक योद्धा, युद्धों को जीतने वाला राजा, एक बहुत ही विद्वान, एक उत्कृष्ट कवि के रूप में बताया गया है। यहाँ तक कि उन्होंने उसकी तुलना ईश्वर तक से कर दी है। इसके साथ साथ हम यह भी देखते हैं कि जो राजा था, राजा थे उस टाइम के समुद्रगुप्त, वह वीणा भी बजाते थे। उस समय जो सिक्के मिले हैं उनमें राजा के, राजा को वीणा बजाते हुए भी देखा गया है। आइए हम जानते हैं हरिसेन ने अभिलेख में समुद्रगुप्त की नीतियों के बारे में क्या बताया है। उन्होंने यह बताया है कि जो आर्यवर्त था, जो कि नौ शासकों से मिलकर बना हुआ राज्य था, उन्हें हरा के समुद्रगुप्त ने अपने राज्य में मिला लिया था। इसके पश्चात जो दक्षिणापथ के जो बारह शासक आते थे, इन सबको भी, इन सबने भी समुद्रगुप्त के सामने समर्पण कर दिया था। फिर समुद्रगुप्त ने उन्हें अपने वापस अपने शासन करने की अनुमति दे दी थी। इसके साथ ही हमने ये भी देखा कि जो असम के जो क्षेत्र थे या जो बंगाल, नेपाल, उत्तर पश्चिम के कई गढ़ या संघ जो भी थे, ये समुद्रगुप्त के लिए उपहार लाते थे, उनकी आज्ञाओं का पालन करते थे और उनके दरबार में उपस्थित हुआ करते थे। इसके साथ जो कुषाण वंश या शक वंश के शासक थे, इसके अलावा जो श्रीलंका के भी शासक थे, उन्होंने समुद्रगुप्त की अधीनता स्वीकार करी थी और उनसे अपनी पुत्रियों का विवाह किया था। इस प्रकार से समुद्रगुप्त एक बहुत महान विजेता थे। उन्होंने उनके अंदर बहुत सारे अंतर्गत उनके बहुत सारे राज्य आते थे। उन्हें इसीलिए भारत का नेपोलियन के नाम से भी जाना जाता है।
आइए हम जानते हैं विक्रम संवत के बारे में। 58 ईसा पूर्व में प्रारंभ होने वाले विक्रम संवत को प्रारंभ प्रारंभिक रूप से गुप्त साम्राज्य के जो राजा थे चंद्रगुप्त द्वितीय के नाम से जोड़ा गया है। ऐसा कहा जाता है कि उन्होंने इसकी जो मतलब इसकी जो शुरुआत की थी वह शकों पर विजय, शक जो राजा थे उन पे विजय के रूप में इसको प्रतीक के रूप में स्थापित किया गया था तथा उन्होंने विक्रमादित्य की उपाधि धारण की थी। उसके साथ ही इसका नाम विक्रम संवत पड़ा। यह एक तरीके से मतलब हमारा होता है साल, हम जिस तरीके से न्यू ईयर या जो हम इस समय जो साल कर रहे हैं वह एक इंग्लिश टाइम पीरियड के अनुसार साल चलता है और विक्रम संवत हमारे पुराने समय के अनुसार साल चलते थे। फिर हम जानते हैं वंशावलियों के बारे में, किस प्रकार की क्या वंशावलियाँ थी या क्या पूर्वज चलते थे। जो अधिकतर जो प्रशस्तियाँ होती हैं वह हमें पूर्वजों के बारे में बताती हैं। जैसे कि जो समुद्रगुप्त के बारे में जो प्रशस्ति वह उनके पितामह, प्रपितामह यानी कि दादा, परदादा, पिता तथा माता के बारे में बताते हैं। वह उनकी माँ कुमार देवी जो लक्ष्मीगण की बात थी, लक्ष्मीगण के बारे में मैंने आपको पहले भी बताया था। और जो उनके पिता थे वह चंद्रगुप्त गुप्त वंश के पहले शासक थे। उन्होंने महाराजाधिराज की उपाधि धारण की थी। उसके पश्चात समुद्रगुप्त ने भी यह उपाधि धारण की थी। उनके दादा और परदादा का उल्लेख महाराज के रूप में ही होता है। इससे हमें यह पता चलता है कि धीरे-धीरे इस वंश का महत्व बढ़ता चला गया था और यहाँ पे जो राजा थे उन्होंने बहुत बड़ी-बड़ी उपाधियाँ, राजा, महाराजा, अधिराज, महाराजा, इस तरीके की उपाधियाँ धारण की थी। हमें समुद्रगुप्त के बारे में उनके बाद के शासकों जैसे उनके बेटे और अन्य के बारे में भी अभिलेखों और सिक्कों से पता चलता है। उन्होंने पश्चिम भारत में सैन्य अभियान में अंतिम जो अंतिम शक शासक को परास्त किया था। उसके बाद हमें यह पता चलता है कि उसके बाद शकों का शकों के शासन की समाप्ति हो गई थी और गुप्त वंश की ही सब जगह गुप्त वंश ही रह गया था। और हमें यह भी पता चलता है कि उनके जो दरबार थे वह उसमें काफ़ी ज़्यादा विद्वान थे, अच्छे-अच्छे लोग भरे थे, जैसे कि हमने अभी हरिसेन के बारे में पढ़ा था। आइए हम जानते हैं हर्षवर्धन और हर्षचरित के बारे में। जिस प्रकार गुप्त वंश के हमें सिक्कों के शासकों के बारे में हम अभिलेखों और सिक्कों से पता चलता है, उसके साथ ही हमें अन्य शासकों के बारे में उनकी जीवनियों से पता चला है। ऐसे ही एक राजा हुए थे हर्षवर्धन, जिन्होंने आज से कभी 1400 साल पहले शासन किया था। उनके दर, उनके दरबारी कवि बाणभट्ट ने संस्कृत में उनकी जीवनी हर्षचरित लिखी है। इसमें हर्षचरित की वंशावली देते हुए उनके राजा बनने तक का वर्णन किया गया है। चीनी यात्री ह्वेनसांग हर्ष के दरबार में रहे। उन्होंने वहाँ जो भी लिखा, जिस तरीके का भी वर्णन किया है, उन्होंने भी उसके बारे में काफ़ी अच्छा और विस्तृत वर्णन दिया है।
हर्ष अपने पिता, एक और जानने योग्य बात यह है कि जो हर्ष थे वह अपने पिता के बड़े बेटे नहीं थे। उन्होंने अपने पिता और बड़े भाई की मृत्यु हो जाने पर थानेसर के राजा बने थे। उनके जो बहनोई थे वह कन्नौज के शासक थे। जब बंगाल के शासक ने उन्हें मार दिया तो हर्ष ने कन्नौज को अपने अधिकार में ले लिया और बंगाल पर आक्रमण करके वह जीत लिया। उन्होंने मगध और बंगाल को भी जीता था, लेकिन उन्हें अन्य जगहों पर सफलता उतनी नहीं मिली थी। उसके बाद उन्होंने नर्मदा नदी पार करके दक्कन की ओर भी बढ़ने की कोशिश की। तब उन्हें चा, जो चालुक्य नरेश थे, चालुक्य वंश के जो राजा थे पुलकेशिन द्वितीय, उन्होंने उन्हें रोक लिया था। आइए हम जानते हैं अब पल्लव, चालुक्य और पुलकेशिन द्वितीय की प्रशस्तियों के बारे में। हमने यह देखा जिस तरीके से गुप्त काल या फिर हर्षवर्धन के बारे में हमें जानकारियाँ मिलती हैं, इस काल के बारे में भी हमें कैसे जानकारियाँ मिलती हैं। जो पल्लव और चालुक्य थे वह दक्षिण भारत के बहुत महत्वपूर्ण राजवंश हैं। पल्लवों की राजधानी कांचीपुरम के आसपास थी और उनका जो राज था वह कावेरी नदी के डेल्टा से कांचीपुरम के राज तक फैला हुआ था, जबकि चालुक्यों का राजधानी का राज्य था वह कृष्णा और तुंगभद्रा नदियों के बीच में था। चालुक्यों की राजधानी ऐहोल थी। ऐहोल बहुत बड़ा व्यापारिक केंद्र था। धीरे धीरे यह धार्मिक केंद्र भी बन गया। पल्लव और चालुक्य एक दूसरे की सीमाओं पर अतिक्रमण करते रहते, जो कि एक सामान्य बात है। एक सीमावर्ती देशों में इस तरीके की सीमाओं के लिए लड़ाई झगड़ा चलता रहता था। मुख्य रूप से इनकी राजधानियों को निशाना बनाया जाता था, जो कि उस समय के बहुत ही समृद्ध राज्य थे। पुलकेशिन द्वितीय सबसे प्रसिद्ध चालुक्य राजा थे। उनके बारे में हमें उनके दर, दरबारी कवि रवि कीर्ति द्वारा जो रचित प्रशस्ति है उससे पता चलता है। इसमें हमने उनके पूर्वजों, उनकी आने, उनकी पिछली चार पीढ़ियों के बारे में पता चलता है। उन पुलकेशिन द्वितीय को यह राज्य अपने चाचा से मिला था। रवि कीर्ति के अनुसार उन्होंने पूर्व और पश्चिम दोनों में इलाकों में अपने अभियान चलाए थे। इसके अलावा उन्होंने हर्ष को भी आगे से बढ़ने से, से रोका था। पुलकेशिन द्वितीय ने पल्लव राजा के ऊपर भी आक्रमण किया था, जिससे कांचीपुरम के दीवार के पीछे उन्हें शरण लेनी पड़ी थी। चालुक्यों की विजय अल्पकालीन थी। उनके उनकी लड़ाई से ज़्यादा मतलब ज़्यादा फैला हुआ राज्य उनका नहीं था। लड़ाइयों से दोनों वंश दुर्बल हुए, जिसके जिसको अंततः राष्ट्रकूटों और चोल वंशों ने समाप्त कर दिया। अर्थात पल्लवों और चालुक्यों दोनों की समाप्ति हो गई और उन्हें राष्ट्रकूट और चोल वंश ने आगे बढ़ाया था।
आइए हम जानते हैं कि इन राज्यों का प्रशासन कैसे चलता था। इतने बड़े राज्य थे तो इनकी प्रशासन, इनका भूमि का कैसे चलता था, इनका कर की क्या व्यवस्था थी, बाजार की क्या व्यवस्था थी, ये हम जानते हैं। जो प्रशासन की जो प्राथमिक इकाई होती है सब जगह, इवन आज भी हम देखते हैं कि हमारे समाज की सबसे छोटी इकाई जो गाँव होती है, लेकिन धीरे धीरे हमने ये देखा कि इनमें कई बदलाव आए। उस समय की भी की प्राथमिक इकाई गाँव ही थी, लेकिन उसके पश्चात अनेक राजाओं ने आर्थिक, सामाजिक, राजनैतिक और सैनिक प्रकार के अन्य समर्थन उठाने के लिए कई कदम उठाए। जैसे कि क्या थे, उन्होंने पहले क्या था कि कुछ जो महत्वपूर्ण पद थे वह आनुवांशिक ही बनाए गए थे, मतलब कि पिता अपने बेटे का पद पाता था। जैसे कि जो कवि हरिसेन थे, जिसके बारे में हमने समुद्रगुप्त के लिए पढ़ा है, वह अपने पिता के तरीके महादंडनायक अर्थात मुख्य न्यायाधिकारी बने थे। इसके अलावा हमने यह भी देखा है कि जो एक ही व्यक्ति कई पदों पर कार्य करता था, जैसे कि हरिसेन। हरिसेन एक महादंडनायक होने के साथ साथ कुमार मात्य भी थे, अर्थात वह एक महत्वपूर्ण मंत्री थे। इसके साथ साथ वह युद्ध और शांति के विषयों के भी मंत्री थे। यहाँ पर जो लोग थे वहाँ पर प्रमुख व्यक्ति में जो एलिट क्लास होता है उनका बोलबाला था प्रशासन में। जैसे कि नगर श्रेष्ठी यानी कि बैंकर, शहर शहर के व्यापारी, सार्थवाह यानी कि जो व्यापारियों का जो पूरा एक ग्रुप होता था उसके नेता, प्रथम कुलिक अर्थात जो मुख्य शिल्पकार, मतलब जो शिल्पकारों का जो समूह होता था उसमें जो प्रमुख होते थे उन्हें हम प्रथम कुलिक कहते थे, या तथा कायस्थ यानी लिपिकों के प्रधान के रूप में जो लोग होते थे इनकी काफ़ी ज़्यादा हमें बोलबाला इनका देखने को मिलता है। इसके साथ साथ इनकी जो नीतियाँ थी कुछ हद तक प्रभावशाली होती हैं, लेकिन समय समय पे हमने यह देखा कि जब एक ही वंश के लोग या एक ही परिवार के लोग एक ही जगह पे बहुत समय तक रहते हैं तो वह इतने शक्तिशाली हो गए कि इन्होंने अपना स्वतंत्र राज्य भी स्थापित करने का प्रयास किया है। और हमने इसलिए देखा कि कई कहीं जगह आंतरिक विद्रोह हमें इसीलिए देखने को मिलते हैं। आइए जानते हैं इस प्रकार यहाँ की सेना के बारे में। सैन्य व्यवस्था एक राज्य के लिए बहुत ही ज़रूरी होती है। एक राजा अपनी सेना हमेशा सुगठित और संतुलित रखना चाहता है। जैसे कि हमने देखा उसमें नए नए प्रकार के प्रयोग करता रहता है ताकि उनकी जो सेना है वह बहुत मजबूती के साथ खड़ी रहे। उनमें से कुछ राजा थे वह पूरा पुराने राज्यों के तरीके सुगठित सेना रखते थे, जिनमें से जिनमें हाथी, रथ, घुड़सवार और पैदल सिपाही दोनों होते थे। इसके साथ साथ वहाँ पे कुछ सेना नायक भी होते थे जिनको आवश्यकता पड़ने पे राजा द्वारा सहायता दी जाती थी। लेकिन इन सेना नायकों की कोई नियमित वेतन नहीं होता था, इनको कुछ भूमि दान दे दी जाती थी। वह दी हुई भूमि से अपना कर वसूलते थे और उसी से वह सेना और घोड़ों की देखभाल करते थे। साथ में वह इस युद्ध के लिए भी हथियार जुटाते थे। इस प्रकार के व्यक्ति सामंत कहलाते थे। जहाँ कहीं भी हमें यह देखने को मिला है कि जहाँ कहीं भी शासक दुर्बल होते हैं ना, वहाँ वहाँ ये सामंत स्वतंत्र होने की कोशिश करते थे और अपना राज्य बनाने की कोशिश करते थे। आइए जानते हैं हम कुछ अन्य तत्वों के बारे में, जैसे कि दक्षिण के राज्यों में हमें सभाएँ देखने को मिलती हैं। जो पल्लवों के अभिलेख हमें प्राप्त हुए हैं, उसमें कई स्थानीय सभाओं के बारे में बताया गया है। इनमें से एक ब्राह्मण भूस्वामियों का संगठन था, जिसे सभा कहते थे। ये सभाएँ उप समितियों के के ज़रिए सिंचाई, खेतीबाड़ी से जुड़े विभिन्न कार्य, सड़क निर्माण, स्थानीय मंदिरों की देख रेख का कार्य करती थी। मतलब एक स्थानीय तरीके से, जिस तरीके से आज के टाइम में पंचायत काम करती है, उस टाइम पे वह काम करती थी। इस इलाके के भूस्वामी ब्राह्मण नहीं थे। वहाँ उर जिन इलाकों में ब्राह्मण भूस्वामी नहीं थे, वहाँ पर उर नामक ग्राम सभा के होने की बात कही गई है। इसके साथ साथ हमें नगरम के बारे में भी पता चलता है। नगरम एक व्यापारियों का एक संगठन होता था। इन सभाओं पर धनी और बहुत शक्तिशाली भूस्वामी अर्थात किसान और व्यापारियों का नियंत्रण होता था। इसमें जो शताब ये थी ना, ये बहुत दिनों तक ये ये जो सभाएँ थी शताब्दियों तक कार्य करती हैं। इसके अलावा हमें जो यहाँ के लोग थे, जो कालिदास कालिदास के बारे में हम जानते हैं। कालिदास ने अभिज्ञान शकुंतलम नाम की एक रचना लिखी थी। इसमें हमें कुछ नाटकों में जनसाधारण के बारे में कुछ देखने को पता चलती है। इसमें हमें यह एक बहुत ही रोचक बात है कि जो राजा और अधिकांश जो ब्राह्मण थे वह संस्कृत भाषा बोलते थे, अर्थात ये उच्च वर्ग को प्रेजेंट करते थे, और जबकि अन्य लोग और महिलाएँ थी वह प्राकृत, मतलब जो एक सामान्य लोगों की भाषा होती है वह बोलती हुई दिखाई जाती थी। इसके अलावा हमने यह भी देखा है कि यहाँ पर जो लोग थे वह वहाँ वहाँ भी वर्ण व्यवस्था थी, मतलब लोगों में छूत अछूत और इस तरीके की भावनाएँ उस समय पर थी। आइए हम जानते हैं एक अन्य अन्य बाहरी साइट के बारे में, जिसमें जो हमारे चैप्टर के एंड में दिया हुआ है। आज हम जानेंगे इस्लाम धर्म के बारे में। इस्लाम धर्म की शुरुआत आज से लगभग 1400 वर्ष पूर्व पैगंबर मोहम्मद ने अरब में की थी। इन्होंने उस समय इस्लाम धर्म एक तरीके से पूरी तरीके से ईसाई की तरीके था। इन्होंने भी अल्लाह को सर्वपूरी सर्व सर्वोपरि माना था। उसके बाद उसके बाद उन्होंने सभी को समान माना था। इस्लाम धर्म में एक का जो पवित्र ग्रंथ है वह कुरान है, जैसा कि हमें पता है। इसके अलावा हमने ये देखा है कि जो अरब अरब जो एरिया है वह बहुत मरुस्थली एरिया था उस समय, लेकिन उसके बाद भी यह यातायात का एक बहुत बड़ा केंद्र था। यहाँ पे अरब व्यापारी जो थे वह नाविकों से, और जो नाविक थे वो भारत और यूरोप, जो यूरोप के बीच का जो एरिया था उसको भारत और यूरोप के बीच के जो व्यापार को बढ़ाने में अरब व्यापारियों और वहाँ के नाविकों ने एक बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। जो अरब में रहने वाले लोग थे वह अधिकतर घुमक्कड़ कबीले होते थे। ये मुख्यतः ऊँटों पर आश्रित होते थे क्योंकि यह एक बहुत मजबूत जानवर है और मरुस्थल में भी स्वस्थ रह सकता है। जैसा कि हम अभी भी जानते हैं कि ऊँट रेगिस्तान का के लिए बहुत ज़रूरी है। हम इस्लाम धर्म के बारे में देखते हैं कि अगले सौ साल तक, मतलब आने वाले जब शुरू हुआ है उसके आने वाले सौ साल तक इस्लाम धर्म ने उत्तरी अफ्रीका, स्पेन और ईरान, इसके साथ साथ भारत में भी फैल गया था। अरब नाविक जो कि उपमहाद्वीप की तटीय बस्तियों से पहले से परिचित थे, व्यापार के सिलसिले में आते थे, वह अपने साथ इस नए धर्म को भी ले आए थे। अरब के सिपाहियों ने करीब 1300 साल पहले सिंध, जो कि आजकल पाकिस्तान में है, को जीत लिया था। इसके साथ ही उस उस समय के व्यापारियों द्वारा इस्लाम धर्म हमारे उप हमारे उपमहाद्वीप में भी प्रवेश कर गया था। आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको इस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और फ्री पीडीएफ के लिए Telegram Group को ज्वाइन करें। Thank you so much.